जय हिंद दोस्तों, आप सबका आज के फ्यू मिनट्स के वीडियो में बहुत स्वागत है। बात करेंगे आज के वीडियो में United Nations के बारे, क्योंकि प्रीलिम्स पास में है इसलिए United Nations के बारे समझना बहुत जरूरी है। बहुत क्विकली हम डिस्कस करेंगे कुछ facts related to United Nations. आपने बहुत बार यूएन को पढ़ा होगा, यूएन के कौन से ऑर्गन्स हैं उन सब के बारे आपने डिटेल में काफी बार पढ़ा होगा। आज रिवाइज करते हैं यूएन और उसके मेन ऑर्गन्स को, बिकॉज हमारा प्रीलिम्स पास में है। पिछले साल 2022 के प्रीलिम्स में दो सवाल आए थे यूएन से रिलेटेड, तो इसलिए इस टॉपिक को हमने इग्नोर नहीं करना इंटरनेशनल रिलेशंस में। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी सूचना आपको देना चाहता हूं। अगर आप ये coupon code Kuber live use करेंगे, तो मेरा नाम कुबेर है, मैं आईआर और इंटरनल सिक्योरिटी पढ़ाता हूं Sleepy Classes में, तो ये कूपन कोड यूज करके आप हमारे सभी कोर्सेज पे, चाहे वो जीएस के कोर्सेज हैं, करंट अफेयर्स हैं, टेस्ट सीरीज है, या चाहे वो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स है, आपको इन सभी कोर्सेज पे जो आप लेना चाहें टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो ये आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी क्विकली शुरू करते हैं डिस्कशन आज की। देखिए यूएन, जैसे हमको पता है, इसकी स्थापना एक अंतर्राष्ट्रीय एक संस्था है जिसकी स्थापना वर्ल्ड वॉर टू के बाद 1945 में करी गई थी। इसमें कितने मेंबर्स हैं? 193 मेंबर स्टेट्स हैं। जब यूएन की स्थापना करी गई थी उस वक्त 1945 में, तब लगभग 51 मेंबर्स थे। यूएन को बहुत क्रिटिसाइज किया जाता है, कहा जाता है कि यूएन का क्या फायदा हुआ, आज 80 साल हो चुके हैं यूएन को बने को, यूएनएससी को बने को, लेकिन फिर भी विश्व भर में कितना तनाव है, टेंशन्स हैं, लड़ाइयां हैं, जबकि यूएन का जो मैंडेट था बनने का वो क्या था कि भाई विश्व भर में लड़ाइयां कम हो, कंफ्लिक्ट्स कम हो, डिस्प्यूट्स रिजॉल्व हो सके एमिकेबली, लेकिन लड़ाई झगड़े तो अभी भी हो रहे हैं। अभी भी ये क्रिटिसाइज किया जाता है कि यूएनएससी में अभी भी पांच परमानेंट मेंबर्स क्यों हैं, यूएनएससी रिफॉर्म्स की बात की जाती है, यूएनएससी में एक्सपेंशन की बात करी जाती है। और यूएन का मैंडेट तो सेम रहा है, लेकिन यूएन एज अ सिस्टम की बात करें पिछले 80 सालों से यूएन का मैंडेट नहीं बदला, लेकिन ओवर द ईयर्स यूएन जरूर इवॉल्व करा है। अब उम्मीद तो बहुत सारी थी यूएन से कि भाई एक जगह एक जगह जहां पे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, जो कि एक वर्ल्ड पार्लियामेंट माना जाता है, कि वहां पे बैठ के जो भी लड़ाई झगड़े हैं, जो भी मुद्दे हैं, रिजॉल्व करेंगे, समझौता करेंगे, पीसफुली डिस्कस करेंगे। लेकिन फिर भी ना तो इंसानियत के लिए प्रॉब्लम्स कम हुई हैं और ना तो लड़ाई झगड़े कम हुए हैं। अब मेंबर स्टेट्स, जैसे आपको मैंने बताया कि ओरिजिनल 51 मेंबर स्टेट्स थे जब इस अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना करी गई थी, तब 51 मेंबर स्टेट्स थे। आपको यह भी पता हो कि India was one of the founding member states of United Nations. आज यूएन में 193 मेंबर स्टेट्स आ जाते हैं। देन वेरी क्विकली यहां पे हम देख सकते हैं United Nations का फ्लैग। अब United Nations के एम्बलम को यहां पे देखें, ये आपके ऑलिव ट्री के ब्रांचेस हैं, यहाँ पे ऑलिव ट्री के ब्रांचेस के पत्ते आपको दिख रहे हैं, बीच में प्लैनेट अर्थ बना हुआ है। तो ये जो ऑलिव ट्री के जो ब्रांचेस हैं, ये क्या सिंबलाइज करते हैं। ये ये पूछा जा सकता है तो इस करके आपको पता हो, इसी करके यहाँ पे ये स्लाइड मैंने डाली है कि ये जो ऑलिव ट्री के ब्रांचेस हैं ये सिंबलाइज करते हैं जो लोगों की एस्पिरेशंस हैं। लोग क्या चाहेंगे, अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को एनहांस करना, अमन शांति, हैप्पीनेस, यही सब लोग चाहेंगे। लोग तो नहीं चाहेंगे कि दुनिया में पैंडेमिक्स हो, लड़ाई हो, झगड़े हो। तो ये लोगों के एस्पिरेशंस को यहाँ पे सिंबलाइज करते हैं। जहां तक ऑलिव ट्री की हम बात करें, ऑलिव ट्री के ब्रांचेस की बात करें जो आप यहां पे देख रहे हैं। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सेक्रेटरी जनरल की हम बात करेंगे। सेक्रेटरी जनरल कौन है यूएन के? एंटोनियो गुटेरेस हैं। तो सेक्रेटरी जनरल यानी कि chief administrative officer, chief executive officer लगा लीजिए, यूएन के वो होते हैं। चीफ जो सेक्रेटरी जनरल होंगे यूएन के, वो क्या रिप्रेजेंट करेंगे? वो यूएन एज एन ऑर्गेनाइजेशन के जो आइडियल्स हैं, जो आइडियाज हैं, जो वैल्यूज हैं, उनको रिप्रेजेंट करेंगे। अब आपको ये पता हो कि जो सेक्रेटरी जनरल है उनको अपॉइंट कौन करता है? जनरल असेंबली अपॉइंट करता है। जनरल असेंबली में कितने मेंबर्स होते हैं? 193 मेंबर्स होते हैं। लेकिन जनरल असेंबली से ऊपर भी एक बॉडी बैठी है, वो कौन सी है? सिक्योरिटी काउंसिल है। सिक्योरिटी काउंसिल में क्या है? 5 परमानेंट मेंबर्स हैं। तो वो रिकमेंडेशन देंगे जनरल असेंबली को कि हमको ये इंसान अच्छा लगता है कि भाई आप बताइए कि क्या इसको हम कर सकते हैं select as a secretary general. तो उसके बाद जो सेक्रेटरी जनरल का जो अपॉइंटमेंट प्रोसीजर है, जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, वो जनरल असेंबली में शुरू होता है। ठीक है, अब अभी जो करंट सेक्रेटरी जनरल हैं वो कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। ये पास्ट में प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं पोर्चुगल के बिटवीन 1995 टू 2002। इनको फिर से री इलेक्ट करा गया है दूसरी बार एज द सेक्रेटरी जनरल। यानी कि हमको यहां से एक और बात पता चलती है, अगर यूपीएससी पूछती है कि भैया बताइए कि एक बार अगर सेक्रेटरी जनरल जो बने हैं यूएन के, क्या वो फिर से बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। आपके सामने एग्जाम्पल है। अब इनको फिर से इलेक्ट किया गया था 18 जून 2021 को, पहली बार इनको इलेक्ट किया गया था जनवरी 2017 में। यहाँ पे इनकी तस्वीर आप देख सकते हैं। अब Predecessor of UN, अब थोड़ा अगर हमने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी है तो हमको पता है कि वर्ल्ड वॉर वन भी हुई थी। वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुई 1918-1919 में। 1919 में ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स, वर्साइल्स कहाँ पे है? फ्रांस में है। तो ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स के चलते एक बॉडी बनाई गई जिसका नाम था लीग ऑफ नेशंस। अब ये लीग ऑफ नेशंस 20 अप्रैल 1946 को सीज टू एग्जिस्ट, यानी कि इसका जो एग्जिस्टेंस था, जो वजूद था, वो खत्म हो जाता है। और लीग ऑफ नेशंस का सक्सेसर कौन बनता है? United Nations. जो मकसद था लीग ऑफ नेशंस का या जो United Nations का मकसद है वो सेम है कि भाई देखो वर्ल्ड वॉर वन हुआ था, बहुत तबाही हुई थी, बहुत कंफ्लिक्ट हुआ था, तो भाई आगे से झगड़े ना हो, आगे आइंदा इन फ्यूचर लड़ाई झगड़े ना हो, कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, तो कैसे उसको एमिकेबली रिजॉल्व किया जा सकता है, वो मैंडेट लीग ऑफ नेशंस का भी था। यही मैंडेट United Nations का भी है। अब आपको क्या बात पता होनी चाहिए? आपको ये बात पता होनी चाहिए कि इंडिया, अब हालांकि लीग ऑफ नेशंस पुरानी बात होगी, अभी तो United Nations की हम बात करें, लेकिन India was again, British India की हम बात करें उस वक्त, क्योंकि इंडिया कॉलोनी था ब्रिटिशर्स का, British India was also one of the founding members of League of Nations, यानी कि British India League of Nations का एक one of the founding members था और इंडिया भी one of the founding members of United Nations था। इनफैक्ट जब United Nations की स्थापना करी गई थी तभी भी India was under colonial rule, यानी कि दोनों सिस्टम्स में, लीग ऑफ नेशंस में भी और यूएन में भी इंडिया फाउंडिंग मेंबर था, ये बात पता हो। इंटरेस्टिंगली यहां पे मैप में आप देखेंगे, अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बात करें तो उस वक्त 1919 में जब लीग ऑफ नेशंस की स्थापना हुई तो यूएसए के प्रेसिडेंट थे वुड्रो विल्सन। उनका ही आइडिया था, वो बहुत एक्साइटेड थे, बहुत एंथुजियास्टिक थे लीग ऑफ नेशंस को प्रमोट करने में। लेकिन आपको ये बात पता हो कि लीग ऑफ नेशंस में यूएस एक मेंबर नहीं था। 1919 में अमेरिका लीग ऑफ नेशंस का मेंबर नहीं था, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम United Nations की बात करें तो United Nations जो टर्म है किसने कॉइन किया था? अब हम वापस 1944-45 में आ रहे हैं, तो यहां पे आप देख सकते हैं अगेन एक अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। तो जो टर्म है, जो नेम है United Nations, वो इन्होंने कॉइन किया था, ठीक है। ये हमको पता लग गया कि Predecessor UN का कौन सा है, League of Nations. League of Nations का सक्सेसर क्या है, United Nations, ठीक है। उसके बाद अब हम तो चलते हैं सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस के टुवर्ड्स। हम अभी फाउंडेशन हिस्ट्री ऑफ यूएन की बात कर रहे हैं, तो हिस्ट्री ऑफ यूएन में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस होती है सैन फ्रांसिस्को में, अमेरिका में, जिसको हम United Nations Conference on International Organisation कहते हैं। लगभग ये कॉन्फ्रेंस दो महीने चलती है। इसमें जो 51 ओरिजिनली जो 51 फाउंडिंग मेंबर्स थे यूएन के, तो वो 51 कंट्रीज के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो यहाँ पे सैन फ्रांसिस्को में बैठते हैं, डेलीगेट्स यहाँ पे बैठ के मीटिंग रखते हैं। ये मीटिंग की जो प्रोसीडिंग्स है ये लगभग दो महीने चलती हैं, राइट। और इस कॉन्फ्रेंस का नतीजा क्या होता है, United Nations का चार्टर निकलता है। United Nations का जो चार्टर बनता है 1945 का, that was the outcome of this San Francisco conference which happened for two months between 25 April to 26 June 1945। 24 अक्टूबर को, 24 अक्टूबर 1945 को ऑफिशियली United Nations की स्थापना होती है। हर साल 24 अक्टूबर को स्वाभाविक सी बात है United Nations डे मनाया जाता है। चलिए, यहां पे ओरिजिनल 51 मेंबर्स हैं United Nations के, आपको सारे के सारे याद रखने की जरूरत नहीं है, क्विकली आप यहां पे नजर मार सकते हैं। सारा का सारा जो डेटा आप देख रहे हैं जो मैंने स्लाइड्स में डाला है, simple Google, Wikipedia, United Nations की वेबसाइट में से है। तो मैं आपको ये भी यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि देखिए ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस अभी फ्यू मिनट सीरीज के माध्यम से रिवाइज कर रहे हैं, तो आप भी अगर सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, वीडियोस के माध्यम पढ़ना चाहते हैं, एक बार ये वेबसाइट्स को जरूर नजर मारिए। यूएन की वेबसाइट होगी, आईएमएफ की वेबसाइट होगी, वर्ल्ड बैंक की वेबसाइट होगी, थोड़ा नजर मारने से हमको पता लगता है कि कौन सी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स आई हैं वहां पे, कोई इंपॉर्टेंट पब्लिकेशंस आई हैं। तो सिंपल यहाँ पे ये जो आपके सामने जो मेंबर्स ऑफ यूएन हैं, ओरिजिनल 51 मेंबर्स ऑफ यूएन है, वो विकीपीडिया से ही मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। तो आपके सामने यहाँ पे 51 मेंबर्स आ जाते हैं। अगेन मैं रिपीट करूंगा, India was one of the founding members of United Nations. Additional information, तो सर 193 तो मेंबर्स हैं यूएन के, लेकिन दो permanent non member observer states भी हैं। क्या है? दो permanent non member observer states भी हैं। हो सकता है वो आगे जाके परमानेंट मेंबर भी बन जाए, वो आगे की बात है। फिलहाल पैलेस्टीन और वेटिकन सिटी ये दो permanent non member observer states हैं।
अब हर एक मेंबर स्टेट, 193 मेंबर स्टेट्स हैं, चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो ग्रेट ब्रिटेन, चाहे वो यूके हो, चाहे वो अमेरिका हो, हर एक मेंबर स्टेट का इक्वल रिप्रेजेंटेशन रहता है, इररिस्पेक्टिव कि हमारी कंट्री की इकोनॉमी कैसी है, जीडीपी कैसी है, वो फैक्टर वहां पे नहीं आता। Equal representation UN general assembly में रहता है। मिशन क्या है, मैंडेट क्या है यूएनजीए का, फिर से मैं दोहराऊंगा, इंटरनेशनल पीस, अमन शांति, सिक्योरिटी, कि भाई ऐसा एक फोरम बनाया जा रहा है जहां पे लड़ाई झगड़े सुलझाए जा सकते हैं बिना तोपों के, यानी कि बिना आर्मी के, बिना मिलिट्री के, बिना झगड़ के लड़के, मतलब कैसे हम शांति के साथ, डायलॉग के साथ लड़ाई झगड़े सॉल्व कर सकते हैं। उसके अलावा यूएन प्रोटेक्ट करता है अपेरेंटली। अब यहाँ पे कहेंगे कि सर ये तो बुकिश बात है, पर चलो अभी हम यहाँ पे एनालाइज नहीं कर रहे हैं, अब वो मेंस में करेंगे, क्रिटिक ऑफ यूएन या यूएन रिफॉर्म्स की बात वो मेंस में करेंगे। लेकिन हमको ये पता हो कि यूएन के मैंडेट में ह्यूमन राइट्स का प्रोटेक्शन भी आती है, ह्यूमैनिटेरियन एड डिलीवर करने की बात भी आती है, और अपहोल्डिंग जो इंटरनेशनल कानून है, इंटरनेशनल लॉ है, उसकी वैल्यूज को अपहोल्ड करने की बात भी यूएन के मैंडेट में आती है। अब अगेन यहां पे हम देख सकते हैं, यहां पे अगेन ये विकीपीडिया में से स्क्रीनशॉट लिया है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। 193 यूएन मेंबर स्टेट्स हैं, दो यूएन जनरल असेंबली ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं परमानेंट, जो आपको मैंने बताया था, यानी कि होली सी और Vatican City, Holy See oblique Vatican City. Vatican City कहां पे है? इटली में है, and the state of Palestine. उसके अलावा 17 नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज हैं। और अंटार्कटिका की बात करें, अंटार्कटिका अभी इस यूएन सिस्टम में नहीं आता है, ये आपको बात पता हो। यहाँ पे हम वेटिकन सिटी को देख सकते हैं। वेटिकन सिटी जैसे कि आपको मैंने बताया इटली में है, ये permanent non member observer state है यूएन का, मैं फिर से दोहराऊंगा। अब अगर हम बात करें नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज का, तो आपको मैंने बताया था कि 17 ऐसे NGSTs हैं, नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरी हैं। अब हो सकता है कि इसके बारे में आपको ना भी पता हो, लेकिन चलो यहाँ पे एक मिनट ही लेंगे हम इसको समझने के लिए। तो NGST क्या है? NGST उस टेरिटरी के लोग हैं जो कि अभी फुल मेजर में सेल्फ गवर्नमेंट या फुल मेजर से उनको ऑटोनॉमी नहीं मिली है। तो NGST जो है is a territory deemed by the UNGA to be non self governing, है ना, कि नॉन सॉवरेन, अभी वो सॉवरेन नहीं है। तो 1946 से यूएनजीए ने कहा था कि ऐसे 17 ऐसे नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज हैं जो कि मेंबर स्टेट्स के कंट्रोल में रहेंगी। तो फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे NGST की मैं बात करूं, जैसे बर्म्यूडा की बात आती है ना, वो बर्म्यूडा ट्रायंगल हमने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, मूवीज में बर्म्यूडा ट्रायंगल के बारे में सुना होगा कि जहाज, शिप्स वगैरह सब पता नहीं कहाँ गायब हो जाते हैं। अब बर्म्यूडा ये कहाँ पे है? नॉर्थ अटलांटिक में है। अब अगर आप मैप को देखेंगे, एटलस को देखेंगे, तो वहां पे बर्म्यूडा को आप देखेंगे ना, वहां पे बर्म्यूडा के नीचे लिखा होगा British overseas territory, B O T, B dot O dot T. तो यानी कि ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम के एडमिनिस्ट्रेटिंग अथॉरिटी के अंडर बर्म्यूडा आइलैंड्स आ जाते हैं। उसी तरह से अमेरिकन समोआ की बात करें या एंगुइला की बात करें, ये भी इनकी, इनका जो एडमिनिस्ट्रेटिंग स्टेटस है, तो अगर अमेरिकन समोआ की बात करें यूएसए के अंडर आ जाता है, ठीक है। यानी कि अमेरिका इस टेरिटरी को कंट्रोल करता है, बिकॉज वाई? बिकॉज ये नॉन गवर्निंग सेल्फ टेरिटरी है।
उसके बाद यूएन सिस्टम को आगे समझें तो देखिए Main Bodies यूएन की कौन सी हैं, यहाँ पे यहाँ पे आपके सामने छह Main Bodies आ जाती हैं, जनरल असेंबली, यूएनजीए, देन यूएनएससी यानी कि security council, then very importantly economic and social council, then your trusteeship council, ICJ international court of justice. इसको कंफ्यूज नहीं करना इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से, आईसीसी से आईसीजे को कंफ्यूज नहीं करना। और अंत में जो सेक्रेटेरिएट है यूएन का। Very quickly GN general assembly, तो यानी कि जनरल असेंबली में यानी कि जो मेन हम पार्लियामेंट की बात करें, यूएन पार्लियामेंट की बात करें, वर्ल्ड पार्लियामेंट जिसको कहा जाता है, तो ये मेन डेलिबरेट जो मेन डेलिबरेटिव बॉडी है, जो पॉलिसी मेकिंग बॉडी है, जहां पे रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गन है यूएन की, वो यूएन जनरल असेंबली है। तो सारे के सारे 193 मेंबर स्टेट्स हैं, इनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हर एक स्टेट को, हर एक कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, आइडली बाय अ डिप्लोमेट। तो अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारा परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव एट यूएन कौन है? रुचिरा कंबोज जी हैं। रुचिरा कंबोज जी 1987 के इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर हैं। तो हर एक कंट्री को उनका जो डिप्लोमेट है, एम्बेसडर है, वो रिप्रेजेंट करता है। हर साल सितंबर में यूएनजीए का सेशन होता है, मीटिंग होती है। हम न्यूज़ में पढ़ते रहते हैं कि मोदी जी अमेरिका जाते हैं, उनके अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ मीटिंग होती है, यूएनजीए में एड्रेस सेशन को एड्रेस करते हैं, ठीक है। लेकिन हमारा एक परमानेंट एक रिप्रेजेंटेटिव हर पूरा साल यूएन में जरूर रहता है। वो कौन है परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव? रुचिरा कंबोज जी हैं। चलिए, तो जो भी ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं पीस से रिलेटेड, सिक्योरिटी से रिलेटेड, कौन से नए मेंबर्स को यूएन में दाखिला देना है, कौन को निकालना है, बजटरी मैटर्स की बात हो, इन सब मुद्दों के लिए टू थर्ड्स मेजोरिटी चाहिए होती है जनरल असेंबली की, यानी कि टू थर्ड ऑफ 193 मेंबर्स, ठीक है। तो जनरल असेंबली हर साल हर साल जनरल असेंबली एक जनरल असेंबली प्रेसिडेंट इलेक्ट करता है, जिसको जिसका जो टर्म ऑफ ऑफिस होता है एक साल का होता है। प्लीज इसको Secretary General से कंफ्यूज मत करिएगा, ठीक है। फिर सिक्योरिटी काउंसिल, हमको पता है कि पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, USA, UK, Russia, France, China, और साथ के साथ दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं। अब दस नॉन परमानेंट मेंबर्स, अब आपको ये भी पता होगा कि इंडिया के पास नॉन परमानेंट मेंबरशिप थी, कब से थी? दिसंबर 2021 से लेके फर्स्ट दिसंबर 2021 से लेके फर्स्ट जनवरी सॉरी फर्स्ट जनवरी 2021 से लेके इकतीस दिसंबर 2022 तक। अभी हाल ही में इंडिया के जो नॉन परमानेंट मेंबरशिप है यूएनएससी में 2022 में ही खत्म हुई है, ठीक है। तो हर एक मेंबर का एक वोट होता है। Under the charter all member states are obligated to comply with the council decision. तो जो हम जैसे वीटो पावर की बात करते हैं, तो जो वीटो पावर है किसके पास है? अब यहां पे कंफ्यूज मत होना, जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं यूएनएससी के, वीटो पावर उनके पास नहीं होती है। वीटो पावर केवल पांच परमानेंट मेंबर्स यानी कि जिसको हम पी फाइव कहते हैं उन्हीं के पास होती है। तो सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो सबसे ऊपर बैठता है, यानी कि उसकी जो अथॉरिटी है, उसका जो डोमिनेंस है यूएन अफेयर्स में काफी सिग्निफिकेंट है, ठीक है। चलिए, अब सिक्योरिटी काउंसिल का मैंडेट क्या है? अब वैसे कहा जाता है कि यूएनएससी तो एक टूथलेस बॉडी है, अभी रशिया यूक्रेन की लड़ाई हो रही थी, तो अब अगेन ये क्रिटिसिज्म में बात बार बार आती है कि यूएन क्या कर रहा है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल क्या कर रहा है, चुप क्यों बैठे हैं, किस बात के लिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल बनाया गया है, और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को एक्सपैंड क्यों नहीं करा जा रहा, रिफॉर्म्स की जरूरत है, इंडिया को मेंबरशिप मिलनी चाहिए, ब्राजील को मिलनी चाहिए, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को और रिप्रेजेंटेटिव करना चाहिए, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सब बातें क्रिटिक में आती है।
तो security council calls upon calls upon the parties to a dispute कि भाई आओ, अब जैसे आप यहाँ पे एमिकेबली बैठ के रिजॉल्व करते हैं जो भी आपके झगड़े हैं, मुद्दे हैं, यहाँ पे बातचीत के जरिए, डिप्लोमेसी के जरिए हम इश्यूज रिजॉल्व करते हैं। लेकिन ये तो ये क्या बात हुई, तो दोगली बात हुई, बिकॉज बहुत सारे लड़ाई झगड़े दुनिया भर में जो हो रहे हैं या तो दुनिया भर में 1945 से होते आ रहे हैं, चलो अभी तो रशिया यूक्रेन का है, लेकिन उससे पहले भी बहुत लड़ाई झगड़े हुए हैं। वो लड़ाई झगड़ों को इंकरेज किसने करा था? अमेरिका ने करा था, रशिया ने करा था, ठीक है। तो ये अब ताकतवर देश एक तो लड़ाई झगड़े पूरी दुनिया जहान में करते हैं, बाद में आके कहते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि यूएनएससी में बैठ के हम यहाँ पे चाय कॉफ़ी पी के बिस्किट खा के सारे इशूज रिजॉल्व करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, तो ये फिर दोगली बात हुई। बहरहाल अगेन सिक्योरिटी काउंसिल की जहाँ पे हम बात कर रहे हैं, आपको ये भी पता हो सिक्योरिटी काउंसिल में एक प्रेसिडेंसी होती है, हर महीने वो रोटेट करती है। अभी मार्च 2023 में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो प्रेसिडेंसी है वो किसके पास है? वो मोजाम्बिक के पास है। आपको ये बात पता हो, मोजाम्बिक के पास है। मोजाम्बिक आपको पता होना चाहिए अफ्रीका में एक कंट्री है। अब क्योंकि हम यूएनएससी की बात कर रहे हैं तो भारत के ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें यूएनएससी, तो हमको पता है कि जनवरी 2021 में भारत को आठवीं बार <coughs> नॉन परमानेंट मेंबरशिप मिली थी यूएनएससी में, ठीक है, ये आपको बात पता हो। इससे पहले अगर हम देखें तो आपके सामने यहाँ पे मैंने ईयर्स मेंशन करे हुए हैं। 1950-51 में भारत को पहली बारी नॉन परमानेंट मेंबरशिप यूएनएससी पे मिली थी। ये वही दौर था, वही टाइम था जब कोरियन पेनिनसुला में भी लड़ाई चल रही थी। और उसके बाद देखें तो भारत की जो नॉन परमानेंट मेंबरशिप है यूएनएससी में, बड़े इंपॉर्टेंट ऐसे जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हुए हैं दुनिया भर में जब भारत को नॉन परमानेंट मेंबरशिप मिली है। तो फॉर एग्जांपल अगर हम 2021-22 की ही बात करें तो चाहे वो तालिबान की बात करें, अमेरिकन विड्रॉल इन अफगानिस्तान की बात हो, रिसर्जेंस ऑफ तालिबान हो, रशिया यूक्रेन वॉर हो, तो बड़ा इवेंटफुल टाइम था इंडिया को जब ये नॉन परमानेंट मेंबरशिप मिली। और 1950-51 में कोरियन वॉर थी, 1967-68 पीरियड में अरब और इसराइल, अरब अरबी देश और इसराइल के बीच में लड़ाई थी। तो ये काफ़ी इवेंटफुल इवेंट्स थे ग्लोबल पॉलिटिक्स में, राइट। चलिए आगे इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल की बात आती है तो ये प्रिंसिपल बॉडी है। देखिए socio economic issues, environmental issues को लेके क्या पॉलिसीज बनानी है, कैसी पॉलिसीज इंप्लीमेंट हुई हैं, पॉलिसीज को रिव्यू करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बनाना, ये सारी ये सारा काम कौन करता है? इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल करता है, ठीक है। तो जो सेंट्रल मैकेनिज्म है for the activities of the UN system और जो यूएन की जो बाकी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हैं उस सबको मॉनिटर कौन करता है, सुपरवाइज कौन करता है? इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल करता है। इसमें 54 मेंबर्स होते हैं जिसको इलेक्ट कौन करता है? जनरल असेंबली इलेक्ट करता है तीन साल के टर्म के लिए, ठीक है। तो ये यूएन का सेंट्रल प्लेटफॉर्म है, ठीक है, ये यूएन का सेंट्रल प्लेटफॉर्म है। You can say that this is the brain of UN, जो कि रिफ्लेक्ट अपॉन करता है, डिबेट करता है, इनोवेटिव थिंकिंग लेके आता है सोशो इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल इश्यूज के ऊपर, जो प्रेसिंग कंसर्न्स हैं पूरी दुनिया के लिए। फिर आपको यह भी पता हो कौन सी इंपॉर्टेंट बॉडीज हैं जो कि इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल के अंडर आती हैं। ये आपके सामने बॉडीज मेंशन्ड है, ILO, FAO, UNESCO, WHO, your World Bank Group, IMF, UNICEF, ये सब बॉडीज जो हैं They come under the supervision, under the purview of Economic and Social Council. ये बात याद रखिएगा। देन हम बात करेंगे ट्रस्टीशिप काउंसिल के बारे में। तो ट्रस्टीशिप काउंसिल जो है, this is one of the main organs of United Nation. इसको स्थापित करा गया था ऑब्वियसली जब यूएन की स्थापना हुई थी, लेकिन इस काउंसिल की अगर एक्टिविटीज की बात करें तो 1994 से ट्रस्टीशिप काउंसिल की एक्टिविटी सस्पेंड हो चुकी है। अब बहुत ब्रीफली समझे कि इसको क्यों एस्टैब्लिश किया गया था। इसको स्थापित किया गया था for the administration of trust territories. देखिए 1945 में ना पूरी तरह से दुनिया डीकोलोनाइज नहीं हुई थी, काफी सारे कॉलोनीज थी ब्रिटेन की, फ्रांस की, जर्मनी की, spread across Asia and Africa. तो ऐसी कुछ कंट्रीज थी जो कि कंप्लीटली अभी इंडिपेंडेंट नहीं हुई थी, कुछ ऐसे आइलैंड थे जो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट नहीं हुए थे। जब तक वो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट या सॉवरेन नहीं हो जाते तब तक उन टेरिटरीज का जो रखवाली है, देखभाल है, वो जो जो कॉलोनाइजिंग कंट्रीज थी जिन्होंने उनको उन टेरिटरीज को कॉलोनाइज किया था, वो उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि भाई जब तक वो इंडिपेंडेंस नहीं अटेन करते तब तक वो आपकी जिम्मेवारी है, तब तक आपने उन टेरिटरीज को एडमिनिस्टर करना है। ठीक है, जो लास्ट ट्रस्ट टेरिटरी थी, अगर हम पलाऊ की बात करें, उसको इंडिपेंडेंस मिलता है 1994 में। तो यानी कि उसके बाद ट्रस्टीशिप काउंसिल का जो ऑपरेशनल काम है वो खत्म हो जाता है। बिकॉज ट्रस्टीशिप काउंसिल का क्या मैंडेट था कि भाई जब तक इन ट्रस्ट टेरिटरीज को, ये ऐसी जो कुछ टेरिटरीज हैं जो कि डीकोलोनाइज नहीं हुई हैं, जब तक ये स्वतंत्रता नहीं अटेन कर लेते हैं, इंडिपेंडेंस नहीं अटेन कर लेते हैं, तब तक इनकी रखवाली बड़े देशों ने करनी है, कॉलोनाइजिंग कंट्रीज ने करनी है। तो वो हो गया तो ट्रस्टीशिप काउंसिल का काम खत्म। लेकिन क्या ट्रस्टीशिप काउंसिल का ऑफिस या जो ऑर्गन है अंडर यूएन, क्या वो भी खत्म है? नहीं, ट्रस्टीशिप काउंसिल का ऑपरेशनल काम तो 1994 में खत्म हो गया था, लेकिन अभी भी यूएन के चार्टर के चलते दिस स्टिल एग्जिस्ट्स। ये आपको पता होना चाहिए, trusteeship council still exists, operational काम खत्म हुआ है। देन आईसीजे की बात करेंगे। आई नो कि ये फ्यू मिनट सीरीज का वीडियो है, लेकिन वीडियो लंबा जा रहा है, ज्यादा लंबा नहीं जाएगा और 2-3 मिनट में रैप अप करते हैं। बट मेरा यही मैंडेट है, मेरा यही कर्तव्य है कि आपके साथ ये इंपॉर्टेंट टर्म्स मैं डिस्कस कर लूँ। कुछ नहीं पता लास्ट मिनट में आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएं, क्यों हम अपने 2 नंबर मिस करें, क्यों अगर ऐसे 2 या 3 क्वेश्चन आ जाते हैं, चलो 2 क्वेश्चन भी आ जाते हैं, क्यों हम उसको वेस्ट करें, क्यों उसमें हम नेगेटिव मार्किंग लेके आए, क्यों हम उस क्वेश्चन को गलत करें। ठीक है, तो इस करके यहाँ पे ये सब चीज़ें ध्यान से पढ़ लेते हैं, अगर चाहे 20-25 मिनट लग जाए उसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है, है ना। चलिए आईसीजे की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गन है यूएन का। अब इसका जो ऑफिस है, इसकी जो सीट है वो न्यूयॉर्क में, अमेरिका में कहीं पे भी नहीं है। कहाँ पे है? नेदरलैंड्स में है, हेग में है। In fact this is only only one of the 6 principal organs जिसका जो दफ्तर है वो यूनाइटेड स्टेट्स में नहीं, यूनाइटेड न्यूयॉर्क में नहीं है, अमेरिका में नहीं है, लेकिन बाहर है, यूरोप में है, हेग में है। Again as I said to you पहले भी, इसको आपने आईसीसी के साथ, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के साथ कंफ्यूज नहीं करना। क्या मैंडेट है आईसीजे का? कोर्ट का मैंडेट है कि भाई जो भी इंटरनेशनल लॉ अगर इंटरनेशनल लॉ कहीं पे भी वायलेट हो रहा है, कोई भी डिस्प्यूट्स आ रहे हैं जहां पे कंफ्यूजन है इंटरनेशनल लॉ को लेके, लीगल डिस्प्यूट्स दो मेंबर स्टेट्स के बीच में है, member states of the UN के बीच में है, तो कैसे उन लड़ाई झगड़ों को, कैसे उन डिस्प्यूट्स को, कैसे वो इंटरनेशनल लॉ वायलेशंस को रिजॉल्व किया जा सकता है by using the services of International Court of Justice. अब ये आपको पता हो कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जो ओपिनियंस होते हैं वो एडवाइजरी होते हैं, बाइंडिंग नहीं होते हैं, ठीक है। कोर्ट में पंद्रह जजेस होते हैं जो इनको इलेक्ट किया जाता है for a term of office of nine years. Dalveer Bhandari, आपको याद हो दलवीर भंडारी इंडिया से हैं जो कि एक जज हैं एट द आईसीजे। क्या एक जज को फिर से रीइलेक्ट किया जा सकता है? बिल्कुल रीइलेक्ट किया जा सकता है, राइट। तो आईसीजे ओनली इंटरनेशनल कोर्ट है। अब हमारे एक देश में, हम यहाँ पे पंजाब हरियाणा के बीच में डिस्प्यूट हो, कर्नाटका महाराष्ट्र के बीच में डिस्प्यूट हो, हम सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, हाई कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कोई आपने आपके कोई फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं तो आप अपने कोर्ट्स में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हैं, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट की जब बात आती है तो इंटरनेशनल लॉ में सुप्रीम कोर्ट का कोई लेना देना नहीं है। वहां पे इंटरनेशनल लॉ की जब बात आती है तो आईसीजे की बात आती है, ये बात आपको पता हो। तो जितने मेंबर स्टेट्स यूएन के पार्टी हैं, यानी कि जो 193 मेंबर स्टेट्स जो यूएन जनरल असेंबली में हैं, वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की भी पार्टी में आ जाते हैं, ठीक है, ये आपको बात पता हो। अगेन अब यहाँ पे जब हमने 15 जजेस की बात करी है, इनको 9 साल के टर्म्स के लिए इलेक्ट किया जाता है। कौन इलेक्ट करता है? एक तरफ यूएनजीए जिसमें 193 मेंबर्स हैं और एक तरफ सिक्योरिटी काउंसिल। तो ये ऑर्गन्स वोट करते हैं साइमल्टेनियसली बट सेपरेटली, ठीक है। और in order to be elected for a candidate, जो अगर हम जज की बात करें फॉर द आईसीजे, एक कैंडिडेट को एब्सोल्यूट मेजॉरिटी चाहिए यूएनजीए में भी और यूएनएससी में भी, ठीक है। One third of the court, जो मेंबर्स ऑफ द कोर्ट होते हैं उनको इलेक्ट किया जाता है आफ्टर एवरी थ्री इयर्स, और जजेस एलिजिबल हैं फॉर री इलेक्शन। प्लीज इसको नोट करें, इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये गलत हो जाती हैं। लास्ट में बात करेंगे यूएन सेक्रेटेरिएट के बारे में। अब डेफिनेटली यूएन का जो डे टू डे एक्टिविटीज है, जो यूएन का जो काम धाम है, उसके लिए एक ऑफिस होना जरूरी है। तो वो सारा का सारा काम धाम जो डे टू डे एक्टिविटीज है वो कहाँ पे होंगी? यूएन सेक्रेटेरिएट में होंगी। यूएन सेक्रेटेरिएट में जाहिर सी बात है कौन होगा? लाजमी है सेक्रेटरी जनरल होगा। और हजारों हजारों ऐसे जो स्टाफ होते हैं, इंटरनेशनल यूएन स्टाफ होते हैं जो कि सेक्रेटरी जनरल को असिस्ट करते हैं डे टू डे एक्टिविटीज के लिए। सेक्रेटरी जनरल, जैसे आपको मैंने बताया, फिर से दोहराऊंगा, चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है of the organisation. General assembly का एक प्रेसिडेंट होता है जिसका टर्म वन ईयर का होता है, उसके साथ कंफ्यूज नहीं करना सेक्रेटरी जनरल को। सेक्रेटरी जनरल का जो टर्म होता है पांच साल का होता है। सेक्रेटरी जनरल फिर से री इलेक्ट भी किया जा सकता है, ये बात भी आपको पता हो। मैं फिर ये बात दोहरा रहा हूं, बातें बार बार रिपीट होती हैं, माइंड में रहती हैं, सबकॉन्शियस माइंड में रहती हैं, हमारी चीजें फिर गलत नहीं होती हैं। चलिए यहाँ पे अगेन अगर आपने कंक्लूड करते वक्त आप यहाँ पे इस चार्ट को भी पढ़ सकते हैं। ये चार्ट जो है मैंने यूएन की वेबसाइट से ही डाउनलोड किया था, ये पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। एक क्विक रिवीजन के लिए जो यूएन और उसकी जो ऑर्गन्स है, General Assembly, Security Council, Economic Social Council, Secretariat, International Court of Justice, Trusteeship Council, इन सभी को आप फिर से रिवाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं इनकी फंक्शनैलिटी को, कौन सी कौन सी ऑर्गन्स इन सब बॉडीज में आती हैं, वो सब भी आप यहाँ पे रिवाइज कर सकते हैं।
सो दोस्तों ये था हमारा आज का video UN and its organs के बारे में। बाकी जाने से पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ हमारे संभव लाइव Prelims Crash Course के बारे। ये जोरों शोरों से चल रहा है, 28 नवंबर 2022 को शुरू हुआ था और ये 30 अप्रैल 2023 तक रहेगा। बहुत सारे बच्चे इस कोर्स का बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं। अब देखिए प्रीलिम्स को कुछ समय रह चुका है <coughs> लेकिन अगर आप चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव Prelims Crash Course की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपके वीक हैं, जो कि इस वक्त आपको क्विकली रिवाइज करने हैं 40 घंटों में, 30 घंटों में, तो आप अपना कोई भी individual subject wise prelims crash course भी ले सकते हैं, जिसकी कीमत महज 2000 रुपये होगी। तो अगर आपको लगता है आपकी इकोनॉमी वीक है, एनवायरनमेंट वीक है, या पॉलिटी आपको लगता है कि आपको रिवाइज करनी है, हिस्ट्री हो, राइट, या साइंस एंड टेक हो, ज्योग्राफी हो, आईआर हो, तो अगर मैं आईआर की बात करूँ तो ये आईआर में ऐसे इंपॉर्टेंट जो कंटेम्प्रेरी टर्म्स हैं, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली मैं अपने क्रैश कोर्स में डिस्कस करूंगा। आईआर की क्रैश कोर्स की बात करूं तो वो 20 घंटे से कम में खत्म हो जाएगा। तो आप अपनी मर्जी के हिसाब से कोई भी individual prelims crash course subject wise choose कर सकते हैं। और अगर आप करंट अफेयर्स रिवाइज करना चाहते हैं हमारे साथ, आप हमारे कॉम्प्रिहेंसिव करंट अफेयर्स प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं जो कि 2023 का था, यानी कि पिछले एक डेढ़ साल के जो करंट अफेयर्स थे वो यदि आप हमारे साथ रिवाइज करना चाहते हो, या अगर आप अभी 2024 में अपना अटेम्प्ट देना चाह रहे हैं लेकिन आप अभी से अपनी करंट अफेयर्स की तैयारी को स्ट्रीमलाइन करना चाहते हैं, तो आप हमारे UPSC 2024 current affairs programme का भी हिस्सा बन सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे टोल फ्री नंबर दिया गया है, आप टोल फ्री नंबर का इस्तेमाल करके कॉल करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। कूपन कोड कुबेर लाइव अगर आप अप्लाई करेंगे आपको एडिशनल 10% ऑफ भी मिलेगा। चलिए मैं आपसे इजाजत लूंगा और आपको मिलूंगा बहुत जल्द हमारे अगले वीडियोस में। आप अपना ध्यान रखें और पढ़ते रहें। Thank you so much. जय हिंद।